रहस्यमय है भारत का यह चौसठ योगिनी मंदिर। हर कमरे में है एक शिवलिंग। विदेशी आते हैं दूर दूर से तंत्र मंत्र सीखने यहाँ। नमस्कार, मैं हूँ सिमरन और आप देख रहे हैं next nine spiritual. जी हाँ, murraina के इस मंदिर में आते हैं विदेश से लोग तंत्र मंत्र विद्या सीखने। भारत को मंदिरों का देश कहा जाता है। यहाँ पर कई प्राचीन और चमत्कारिक मंदिर हैं। इनमें कई मंदिर बेहद रहस्यमय हैं, जिनमें Madhya Pradesh का चौसठ योगिनी मंदिर भी शामिल है। भारत में चार चौसठ योगिनी मंदिर है, ओडिशा में दो मंदिर हैं और Madhya Pradesh में भी दो मंदिर हैं। लेकिन Madhya Pradesh के murraina में स्थित चौसठ योगिनी मंदिर सबसे प्राचीन और रहस्यमय है। भारत के सभी चौसठ योगिनी मंदिरों में यह इकलौता मंदिर है जो अभी तक ठीक है। murraina में यह मंदिर तंत्र मंत्र के लिए दुनिया भर में जाना जाता है। इस रहस्यमय मंदिर को तांत्रिक यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर दुनिया भर में लाखों तांत्रिक तंत्र मंत्र की विद्या सीखने के लिए आते थे। तो चलिए विस्तार से आपको बताते हैं चौसठ योगिनी मंदिर का रहस्य क्या है। दरअसल Madhya Pradesh का प्राचीन चौसठ योगिनी मंदिर गोलाकार है और इसमें चौसठ कमरे हैं। इन सभी चौसठ कमरों में भव्य शिवलिंग स्थापित है। यह मंदिर murraina जिले के मुख्यालय से करीब तीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मितावली गांव में बना हुआ यह रहस्यमय मंदिर दुनिया भर में प्रसिद्ध है। इस मंदिर का निर्माण कच्छप राजा देवपाल ने तेरह सौ तेईस ईस्वी में करवाया था। इस मंदिर में सूर्य के गोचर के आधार पर ज्योतिष और गणित की शिक्षा भी दी जाती थी, जिसका यह मुख्य केंद्र था। ऐसा कहा जाता है कि यह भगवान शिव का मंदिर है, जिसकी वजह से लोग तंत्र मंत्र सीखने के लिए यहाँ आते थे। इस अद्भुत मंदिर का निर्माण करीब सौ फीट की ऊंचाई पर किया गया है और पहाड़ी पर स्थित यह गोलाकार मंदिर किसी उड़न तश्तरी की तरह ही नजर आता है। इस मंदिर तक पहुंचने के लिए आपको दो सौ सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। मंदिर के बीच में एक खुले मंडप का निर्माण किया गया है, जिसमें एक विशाल शिवलिंग भी स्थापित है। बताया जाता है कि यह मंदिर लगभग सात सौ साल पुराना है। चौसठ योगिनी मंदिर के हर कमरे में शिवलिंग और देवी योगिनी की मूर्ति भी स्थापित थी, जिसकी वजह से इस मंदिर का नाम चौसठ योगिनी रखा गया था। हालांकि कई मूर्तियां चोरी हो चुकी हैं। इसके चलते अब बची मूर्तियों को दिल्ली स्थित संग्रहालय में रख दिया गया है। एक सौ एक खंभों वाले इस मंदिर को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने प्राचीन ऐतिहासिक स्मारक भी घोषित किया हुआ है। स्थानीय लोगों का ऐसा मानना है कि आज भी यह मंदिर भगवान शिव की तंत्र साधना के कवच से ढका हुआ है। इस मंदिर में किसी को भी रात में रुकने की अनुमति नहीं है। तंत्र साधना के लिए प्रसिद्ध चौसठ योगिनी मंदिर में भगवान शिव की योगिनियों को जागृत करने का कार्य होता था। मान्यता है कि मां काली का चौसठ योगिनी माता अवतार है।
घोर नाम के राक्षस के साथ युद्ध लड़ते हुए माता आदिशक्ति काली ने इस रूप को धारण किया था। यह रहस्यमय मंदिर इक्तेश्वर महादेव मंदिर के नाम से भी मशहूर है। अगर आप इस मंदिर के बारे में पहले से जानते थे तो हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में अगले विषय के साथ। तब तक के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel next nine spiritual को। धन्यवाद।